आज की इस video में हम बात करने वाले हैं no follow and do follow backlinks के बारे में, ये क्या होते हैं और साथ ही हम जानेंगे कि किन लिंक्स को आप do follow रख सकते हैं, किन को नो फॉलो रखना चाहिए। ये जो सारी बातें हैं ये हम आज की इस video में करने वाले हैं। तो चलिए फिर जल्दी से video को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So backlinks की हम बात कर चुके हैं, काफ़ी अच्छे से समझ चुके हैं हम बैकलिंक्स को। video नहीं देखी तो इससे जस्ट पहले वाली video थी, playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा। तो बैकलिंक जब हमने समझा था तो वहां पर हमने देखा था कि जब भी आपकी वेबसाइट का लिंक किसी दूसरी वेबसाइट के लिंक पर पोस्ट होता है, या फिर मैं कहूँ कोई दूसरी वेबसाइट, कोई एक्सटर्नल वेबसाइट जब आपकी वेबसाइट का लिंक अपने किसी आर्टिकल में, पोस्ट में, पेज पर अगर पोस्ट करती है तो that would be a backlink. अब बैकलिंक क्यों हम बनाते हैं तो इसकी भी हम बात कर चुके हैं कि बैकलिंक बनाने के बाद में दो ऐसी चीजें हैं जो कि हमें उस बैकलिंक से मिलती हैं। पहली ऑडियंस, कि वहां पर अगर कोई स्क्रॉल कर रहा है, कोई सर्फ कर रहा है, देख रहा है, उस पेज पर कुछ पढ़ रहा है, उस एक्सटर्नल वेबसाइट पर, तो वो मेरी वेबसाइट पर आ सकता है। तो पहली चीज जो आएगी वहां से वो आएगा ट्रैफिक, ठीक है, इसीलिए बैकलिंक्स इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज जो उस बैकलिंक के थ्रू आ सकती है वो है क्रॉलर्स, क्योंकि देखिए मान लीजिए एक ए वेबसाइट है जिसने मेरी वेबसाइट का लिंक अपने पेज पर रखा है, तो जब ए वेबसाइट की क्रॉलिंग होगी, चाहे गूगल का क्रॉलर हो चाहे किसी भी वेबसाइट का क्रॉलर हो, तो उस वेबसाइट को वो रीड करेगा और वहां पर उसे HTML में मेरा और वहां उसे HTML में मेरा लिंक मिलेगा, तो वो मेरे लिंक को भी क्रॉल करेगा। यानी अब जो ए वेबसाइट थी उसकी जब क्रॉलिंग होगी, या फिर मैं कहूँ उसकी क्रॉलिंग करते टाइम मेरी वेबसाइट पर भी क्रॉलर आएगा। तो इससे क्या प्रूफ होगा, देखिए ये नहीं कि हमारी क्रॉलिंग बेटर होगी, बल्कि उस क्रॉलर को ये पता चलेगा, सर्च इंजन को ये पता चलेगा कि ये जो ए वेबसाइट है ये रिफर कर रही है इस मेरी वेबसाइट को, तो मतलब मेरी वेबसाइट की अथॉरिटी बढ़ेगी, रेपुटेशन बढ़ेगी, राइट, क्योंकि कहीं ना कहीं वैल्यू ट्रांसफर हो रही है। ओके, तो इसीलिए बैकलिंक बनाना इंपॉर्टेंट होता है। अब ये सारी चीजें मैं क्यों बात कर रही हूँ जबकि हम बात करने आए हैं नो फॉलो और do follow की। देखिए अब यहाँ पर कॉन्सेप्ट शुरू होता है कि जब भी एक वेबसाइट किसी दूसरी वेबसाइट को बैकलिंक देती है तो डेफिनेटली उस वेबसाइट की वैल्यू, उस वेबसाइट की अथॉरिटी, उस वेबसाइट का लिंक जूस ट्रांसफर होता है आपकी वेबसाइट पर। तो ऐसे में अगर कोई ऐसी वेबसाइट है जिसकी अथॉरिटी आपसे कहीं ज्यादा है तो आपके लिए तो ये अच्छी बात हुई, आपके लिए तो एक पॉजिटिव पॉइंट हुआ, लेकिन उस ए वेबसाइट के लिए ये चीज थोड़ी सी नेगेटिव हो जाएगी, राइट। और लिंक जूस तभी ट्रांसफर होगा जब क्रॉलर आपके पास आएगा। तो इसीलिए हमारे पास एक ऑप्शन रहता है कि जब भी हम किसी वेबसाइट को बैकलिंक दें तो वहां पर हम डू फॉलो या नो फॉलो चूज कर सकते हैं। डू फॉलो का मतलब अब तो आई होप आइडिया ही क्लियर हो गया होगा। डू फॉलो का मतलब कि जब भी क्रॉलर मेरी वेबसाइट को क्रॉल करे तो उस लिंक को भी वो फॉलो कर सकता है, ठीक है। अगर मान लीजिए कोई भी टैग नहीं लगा तो वो भी डू फॉलो ही माना जाता है। लेकिन दूसरा जो ऑप्शन है नो फॉलो का, कि जब भी मेरी वेबसाइट की क्रॉलिंग हो तो इस लिंक को आपको फॉलो नहीं करना है। यानी अगर ए वेबसाइट पर मेरी वेबसाइट का कोई लिंक लगा हुआ है और वो नो फॉलो है, राइट, तो अब क्या होगा, जब भी ए वेबसाइट की क्रॉलिंग होगी तो ऑडियंस तो मेरे पास आ सकती है, ऑडियंस वहां पर विजिट करके उस लिंक पर क्लिक करके मेरी वेबसाइट पर आ सकती है, लेकिन जो क्रॉलर है वो क्रॉलिंग करते टाइम मुझे फॉलो नहीं करेगा, मतलब मेरे लिंक पर नहीं आएगा। तो ये होता है नो फॉलो। अब इसकी और भी डिटेल में बात करेंगे, लेकिन पहले देख लेते हैं वेबसाइट पर कि नो फॉलो किस तरह से लगाया जाता है। देखिए, जैसे मैंने एक बहुत ही सिंपल सा पेज ओपन किया है, ब्रिटानिका का ये एक वेबसाइट का पेज है, ठीक है, रैंडमली मैंने ओपन किया है। अब इस पर बहुत सारे लिंक्स अटैच्ड हैं। इसकी जब मैंने इंटरनल लिंक्स एक्सटर्नल लिंक वाली वीडियो आई थी तब मैंने इसका रेफरेंस लिया था, तो यहाँ पर भी विकिपीडिया जैसे काफ़ी सारे लिंक्स अटैच्ड हैं। विकिपीडिया का एग्जाम्पल मैंने इसलिए नहीं लिया क्योंकि फिर आपको लगेगा कि मैं हर वीडियो में विकिपीडिया का ही एग्जाम्पल लेती हूँ, तो इसलिए मैंने सोचा कि कुछ आज डिफरेंट एग्जाम्पल ले लेता हूँ, ब्रिटानिका का एग्जाम्पल ले लिया। आप ये चीज़ किसी भी वेबसाइट में देख सकते हैं, ओके, क्योंकि हर वेबसाइट किसी ना किसी एक्सटर्नल वेब पेज को बैकलिंक मोस्टली मतलब देती है। तो जैसे ये वेबसाइट है, यहाँ पर भी कई सारे जो एक्सटर्नल लिंक्स हैं या फिर मैं इंटरनल लिंक्स की भी बात करूं तो वो यहाँ पर अटैच होंगे। अब ये कैसे चेक करना कि कौन से नो फॉलो हैं कौन से डू फॉलो हैं, तो एक बार हम आ जाते हैं इसके सोर्स कोड पर। तो ये देखिए हम आ गए इसके सोर्स कोड पर। अभी यहाँ पर आपको फाइंड करना है नो फॉलो, ठीक है। नो फॉलो सर्च करने के बाद आप देखेंगे तो चार यहाँ पर ऐसे लिंक्स अटैच्ड हैं जो कि नो फॉलो टैग के साथ हैं। आप देखिए ये सिंपल सा जो कोड होता है इंटरनल या फिर एक्सटर्नल लिंक का, जब भी हम कोई लिंक अटैच करते हैं अपनी वेबसाइट पर तो उसका सेम ही होता है। लाइक इस तरह से ये ब्रैकेट शुरू हुआ, then A H R E F, ये बाकी सारी तो क्लास और एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो इस लिंक में रिलेशन कैसा है, नो फॉलो। तो सिंपली जो आपका टैग होता है एक्सटर्नल लिंक या इंटरनल लिंक का, उसमें आपको आप स्टार्टिंग में भी लगा सकते हैं और ये लास्ट में भी लगा सकते हैं। That is relation is equals to double quote में नो फॉलो आपको लिखना है और उसके बाद में जो आपका एंकर टेक्स्ट होगा वो आ जाएगा, या फिर अगर टाइटल है तो वो आ जाएगा और ये ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो जो normally internal link external link का जो कोड होता है उसी में ही ये नो फॉलो का टैग लग जाता है, ओके। सो ऐसे ही आप देखेंगे तो अब यहाँ पर क्या है कि ये जो लिंक है जो कि इस वेब पेज पर है उसे क्रॉलर्स आगे फॉलो नहीं करेंगे, ठीक है, सिंपल सा मतलब है, ओके। ऐसे ही आप और भी वेबसाइट एक्सप्लोर कीजिएगा। अब देखिए जैसे यहाँ पर नो फॉलो टैग लगा हुआ है ऐसे ही यहाँ पर डू फॉलो टैग भी लगता है, लेकिन अगर मान लीजिए कोई टैग लगा ही नहीं है, मतलब कोई भी रिलेशन वहां पर नहीं डिफाइन किया गया है, तो वो डू फॉलो ही माना जाएगा, डू फॉलो ही कंसिडर किया जाएगा। लेकिन अगर आपको नो फॉलो करना है किसी भी लिंक को, चाहे वो एक्सटर्नल हो चाहे वो इंटरनल हो, तो उसके लिए आपको नो फॉलो लगाना पड़ेगा, ठीक है जी।
तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि ये जो हम बात कर रहे हैं नो फॉलो की, डू फॉलो की, आखिर इसकी जरूरत क्यों पड़ी? क्यों हम एक ही चीज नहीं रख सकते थे, सिंपल क्यों नहीं कर सकते थे, डू फॉलो नो फॉलो की क्या जरूरत थी? तो देखिए, जैसा मैंने अभी आपको बताया कि जब भी आप किसी वेबसाइट को बैकलिंक देते हैं तो आपका लिंक जूस ट्रांसफर होता है उस वेबसाइट पर, लेकिन वो ट्रांसफर तभी होगा जब क्रॉलर वहां पर जाएगा। ऑडियंस के जाने से भी अथॉरिटी कुछ ट्रांसफर होती है, बट क्रॉलर जब क्रॉल करता है आपकी वेबसाइट से किसी दूसरे एक्सटर्नल वेब पेज को, तो डेफिनेटली आपका लिंक जूस ट्रांसफर होता है। तो अब ये चीज जिसको लिंक जूस मिल रहा है, जिसको अथॉरिटी मिल रही है, जिसको वैल्यू मिल रही है, उसके लिए तो ये चीज अच्छी है, लेकिन जिसकी वैल्यू, जिसकी अथॉरिटी आगे ट्रांसफर हो रही है, उसके लिए कहीं ना कहीं एक नेगेटिव पॉइंट हो सकता है। तो इसी चीज को कंट्रोल करने के लिए ये ऑप्शन दिया गया है कि आप जब भी किसी वेबसाइट को बैकलिंक्स दें तो आप डू फॉलो भी कर सकते हैं और नो फॉलो भी कर सकते हैं। अब सवाल आता है कि अगर मान लीजिए आप बैकलिंक दे रहे हैं किसी वेबसाइट को या किसी वेब पेज को, तो कब आपको नो फॉलो और कब आपको डू फॉलो लगाना चाहिए? क्योंकि देखिए, अब मैं ये अपने पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों बात कर रही हूँ, क्योंकि जब हम किसी को बैकलिंक देंगे और समझेंगे उस चीज़ की इंपॉर्टेंस, तभी हम ये चीज़ समझ पाएंगे कि कैसे आखिर हम नो फॉलो या डू फॉलो हम क्रिएट करवा सकते हैं किसी एक्सटर्नल पेज पर। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं डू फॉलो की। तो डू फॉलो आपको किसको देना चाहिए? जो भी हाई अथॉरिटी वेबसाइट्स हैं, जैसे कि मान लीजिए अगर WsCube Tech पर मैं किसी का लिंक देती हूँ, किसी का एक्सटर्नल लिंक देती हूँ, जैसे फॉर एग्जाम्पल विकीपीडिया का या ब्रिटेनिका का, या फिर ऐसी किसी वेबसाइट का जिसकी अथॉरिटी ऑलरेडी काफ़ी अच्छी है। वैसे इसके लिए अलग से वीडियो आएगी जहां पर हम पेज अथॉरिटी, डोमेन अथॉरिटी इसकी डिटेल में बात करेंगे, इसको चेक करना भी सीखेंगे। तो ऐसी जो हाई अथॉरिटी पॉपुलर वेबसाइट्स हैं उनको आपको डू फॉलो टैग देना चाहिए, जिससे कि आपकी वेबसाइट पर अगर क्रॉलर आता है तो उसे पता चले कि हाँ ये रेफरेंस दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जो जेन्युइनिटी होती है वो प्रूव होती है। उसके अलावा अगर ऐसी कोई वेबसाइट है जहां से आपने कुछ भी कॉपी किया है या फिर मैं कहूँ उनका कोई कंटेंट आप यूज कर रहे हो, तो ऐसे में भी आपको डू फॉलो देना चाहिए। तो कई बार ऐसा होता है कि आप किसी वेबसाइट से कंटेंट कुछ उठाते हो, चाहे मैं कहूँ ब्लॉग के फॉर्मेट में, चाहे इमेजेस की फॉर्मेट में, तो ऐसे में ज़रूरी है कि हम उनको एक डू फॉलो बैकलिंक दें। तो अब इसी चीज़ को हम रिवर्स में देखते हैं कि हम कैसे किसी वेबसाइट से एक डू फॉलो बैकलिंक ले सकते हैं, क्योंकि तो ये ऑब्वियस ही बात है कि हम नो फॉलो से पहले प्रेफर करेंगे डू फॉलो को, क्योंकि डू फॉलो में हमारा लिंक जूस ट्रांसफर हो रहा है। तो अब हम कैसे किसी का डू फॉलो चेक कर सकते हैं? तो इसके लिए देखिए कुछ चीजें जो आप ट्राई कर सकते हैं। पहली चीज, जो कंटेंट अपना आपको बहुत ही अच्छा लिखना है। जब आपका कंटेंट अच्छा होगा तो कोई भी वेबसाइट, अच्छी वेबसाइट आपके कंटेंट का रेफरेंस दे सकती है और ऐसे केसेस में वो डू फॉलो लिंक्स ही देते हैं। उसी के साथ ही अपनी वेबसाइट की अथॉरिटी को इंक्रीज करने में हमें ध्यान देना चाहिए। वैसे इसके लिए हम डिटेल में भी बात करेंगे। तो अपनी वेबसाइट की अथॉरिटी को इंक्रीज कीजिए, स्पैमिंग कम से कम कीजिए, तो जिससे आपकी कोई भी जो अच्छी वेबसाइट्स हैं वो आपको डू फॉलो बैकलिंक्स ही दे।
अब नो फॉलो की बात करें तो देखिए अगर कोई ऐसी स्पैमिंग साइट्स हैं या फिर मैं कहूँ आपसे जिनकी अथॉरिटी कम है ऐसी कोई वेबसाइट्स हैं, तो इनको आप नो फॉलो बैकलिंक्स दे सकते हो। तो देखिए मोस्टली जब भी हम बैकलिंक्स क्रिएट करेंगे तो ऐसे केस में मोस्टली हमें नो फॉलो ही मिलेंगे, लेकिन हमें क्या टारगेट करना है कि एटलीस्ट टू थर्ड हमारे जो टोटल बैकलिंक्स क्रिएट हों, जैसे मान लीजिए अगर मैं बात करती हूँ कि हंड्रेड बैकलिंक्स आपने क्रिएट किए हैं तो हंड्रेड में से आपके करीब सिक्सटी सेवेंटी जो हों वो आपके डू फॉलो वाले हों और जो आपके बाकी के हों वो आपके नो फॉलो के हों। ये हमें टारगेट रखना है। थोड़ा सा मुश्किल है ये टारगेट क्योंकि डू फॉलो हर कोई अच्छी वेबसाइट हमें देती नहीं है, तो इसके लिए बहुत सारी टेक्निक्स आने वाली हैं। तो इसीलिए हम सिर्फ एक वे अप्लाई नहीं करेंगे, एक ही चीज़ अप्लाई नहीं करेंगे, बल्कि कई सारी चीज़ों पर हम ट्राई करेंगे do follow links बनाने के लिए। सारी चीज़ों का डिस्कशन होगा क्योंकि ये कंप्लीट कोर्स चल रहा है SEO का, जहां पर एक एक चीज़ हम साथ में डिस्कस करने वाले हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आपको playlist का लिंक मिल जाएगा जिसमें SEO की कंप्लीट वीडियोस आपको मिल जाएंगी जो कि आप ही के लिए खास अपडेटेड प्रिपेयर की गई हैं। So don't forget to subscribe WsCube Tech channel, जिससे आपसे एक भी वीडियो मिस ना हो। कोई भी क्वेरी हो, क्वेश्चन हो, डाउट हो, कमेंट सेक्शन में मुझे बता दो। और साथ ही कुछ भी आपने वीडियो से नया सीखा हो तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much.